नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है नमन, आप देख रहे हैं androwide और आज एक बहुत ही स्पेशल, बहुत ही विशेष स्मार्टफोन की unboxing करने वाला हूं। वो है ये lava Agni 2। ये वाला स्मार्टफोन इंडियन स्मार्टफोन इंडस्ट्री के पूरे समीकरण बदल सकता है और ये फोन बाकी ब्रांड्स के लिए एक थ्रेट लग रहा है मुझे। और अभी हम जानेंगे तीन रीजन की क्यों ये वाला स्मार्टफोन बीस हजार रुपए के अंडर में एक बेस्ट फोन हो सकता है। और इसका रीजन नंबर वन रहेगा unboxing. एक्चुअली यहाँ पे काफी सरप्राइजेस हैं। पहली बात तो ये मुझे स्पेशल बॉक्स में आया है, ये निसंदेह आपको नहीं मिलेगा, रिव्यूअर्स बॉक्स है। और इसको ओपन करने के बाद lava Agni 2 का बॉक्स मिलता है, ये थोड़ा लंबा सा डिब्बा है। तो unboxing के टाइम पे सरप्राइज क्या हुआ कि भाई चलो फोन मिल जाता है, बैक कवर मिल जाता है, कुछ पेपर्स मिल जाते हैं, सिम इजेक्टर पिन मिल जाता है, एक 66 वॉट का type C to type C adapter मिलता है। अब ये चीज मैंने बीस बाईस हजार रुपए के किसी स्मार्टफोन में अभी तक नहीं देखी थी। साथ में type C to type C cable मिलती है और type C to three point five headphone jack वाला कनेक्टर भी मिलता है। जी हाँ, इस वाले फोन में three point five headphone jack नहीं मिलता है। और रीजन नंबर टू है इस वाले स्मार्टफोन के फीचर्स। वैसे आपको androwide के फीचर्स अच्छे लगते हो तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को और अपना एक लाइक देना ना भूलिए। तो सर्वप्रथम बताना चाहूंगा कि भाई इस वाले फोन में अकल्पनीय फीचर्स मिल जाते हैं जो बीस हजार रुपए के अंडर स्मार्टफोन्स आज के टाइम पे आ रहे हैं उनकी तुलना में। मैं आपको बताता हूं और आप मुझे ये बताना कि ये सारे फीचर्स इस रेंज के किस फोन में आपने पहले देखे हैं। Full H D plus one twenty hertz ten bit three D curved AMOLED display, जिसकी आउटडोर ब्राइटनेस काफी बढ़िया है और नॉर्मली देखते हैं तो व्यूइंग एंगल्स काफी बढ़िया हैं और नॉर्मली कलर्स काफी अच्छे लगे। अब यहाँ पे मैं नॉर्मली इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जब मैंने यूट्यूब में कुछ वीडियोस प्ले करी तो मुझे पता चला कि डिस्प्ले में शार्पनेस ज्यादा है और साथ में सेचुरेशन लेवल भी काफी ज्यादा लगा। नो डाउट AMOLED डिस्प्ले है, उसके जो गुण होते हैं वो सारे इसमें मिल जाएंगे, परंतु आज के समय पे जो कंटेंट व्यूइंग का एक्सपीरियंस है वो इस रीजन से थोड़ा सा मुझे साधारण लगा। परंतु टेक्निकली देखते हैं तो टेन बिट कलर डेप्थ को सपोर्ट करती है display, H D R ten plus के साथ साथ वाइड वाइन एल वन सर्टिफिकेशन भी मिल जाता है, तो नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो पे फुल एच डी कंटेंट आप स्ट्रीम कर सकते हैं। एक और बात, अंडर डिस्प्ले स्कैनर है इसमें और काम भी ठीक करता है, थोड़ा नीचे है बट सही है। अब क्योंकि कर्व डिस्प्ले स्मार्टफोन है तो बेजल्स चिन बहुत कम देखने को मिलते हैं, स्क्रीन टू बॉडी रेशियो काफी बढ़िया है इसका। तो बीस हजार रुपए के नीचे में Curved AMOLED डिस्प्ले वाले कितने स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं टिप्पणी के माध्यम से अवश्य बताइए। और हम बढ़ेंगे अगले सेगमेंट में जो कि है डिजाइन। यहाँ पे मैट ग्लास बैक मिलता है, जी हाँ, यहाँ पे प्लास्टिक बैक नहीं मिलता, ग्लास बैक है। कैमरा मॉड्यूल काफी प्रीमियम सी फील देता है। ओवरऑल ये फोन को आप देखेंगे ना, चाहे फ्रंट से चाहे बैक से, या किसी को दिखाएंगे या पूछेंगे कि भाई कितने का फोन हो सकता है, वो तीस हजार या चालीस हजार रुपए में भी अनुमान लगा सकता है, क्योंकि एक्चुअली में फोन की फिनिशिंग, फोन के लुक्स काफी प्रीमियम लगते हैं। इवन इन हैंड फील भी काफी बढ़िया है। हाँ, फोन थोड़ा स्लिपरी है। राइट साइड में वॉल्यूम पावर बटन मिल जाती है, ऊपर साइड में सेकेंडरी नॉइज कैंसलेशन माइक मिल जाता है, नीचे साइड में सिम ट्रे मिल जाती है, डुअल फाइव जी सिम को सपोर्ट करता है ये। Primary microphone, type C port, single speaker मिलता है इसमें। माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट नहीं है, परंतु ये वाला फोन एक ही वेरिएंट में उपलब्ध रहेगा, आठ जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी इंटरनल स्टोरेज, वो भी यूएफएस टू पॉइंट टू वाली। तो स्टोरेज से रिलेटेड ऐसे कोई समस्या नहीं लगी मुझे इसमें, और सभी आवश्यक सेंसर्स भी उपलब्ध हैं इसमें। और बताना चाहूंगा आपको इसमें एक्स एक्सिस हैप्टिक मोटर मिल जाती है, तो यहाँ पे ये भी एकदम प्रीमियम एक्सपीरियंस देती है इस बजट में। चाहे टाइपिंग करें, चाहे गेमिंग करें या यू आई में नेविगेट करना है तो आपको बढ़िया सी कंपन प्रतिक्रिया अर्थात हैप्टिक फीडबैक का अनुभव प्राप्त होगा। और ये वाला फोन बीस हजार रुपए के अंडर में परफॉर्मेंस में भी कोई कमी नहीं छोड़ता है। पहली बात, ये वाला फोन आता है मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7050 चिपसेट के साथ, जो कि जो कि इंडिया का पहला फोन है इस चिपसेट के साथ। अब इस वाले चिपसेट का जो आर्किटेक्चर है, जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है, वो कहीं ना कहीं Mediatek Dimensity 1080 चिपसेट के आसपास ही रहती है, जो कि इस वाले फोन से महंगे फोन में अब तक हम देखते आए हैं। साथ में स्टोरेज और रैम टाइप भी इस बजट के हिसाब से काफी बढ़िया यूज करा गया है। सीपीयू थ्रॉटल टेस्ट किया था और वहां पे मात्र 86% तक सीपीयू थ्रॉटल किया मैक्स परफॉर्मेंस में। Disk read and speed, AnTuTu scores या फिर गीक बेंच स्कोर्स आप देख सकते हैं, काफी बढ़िया है। इवन हम गेमिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे भी ये 60 एफपीएस में गेम प्ले कर लेता है। हाँ, परफॉर्मेंस को थोड़ा और टेस्ट करना पड़ेगा, बट जब मैंने एंटूटू टेस्ट रन कराया था तो ये थोड़ा सा वार्म हुआ था फोन, लगभग 43-44 डिग्री सेल्सियस इसका टेम्परेचर गया था। अब क्योंकि ये वाला फोन आए हुए मात्र एक दिन हुआ है तो जो भी टेस्ट, जो भी इंफॉर्मेशन मुझे लगता है कि आप जानना चाहते होंगे वही मैं आपको बताने का प्रयत्न कर रहा हूँ। यदि आप कहेंगे तो इसका फुल रिव्यू लेके आऊंगा, और यदि आप किसी और स्मार्टफोन के साथ इसका तुलनात्मक अध्ययन अर्थात कंपेरिजन देखना चाहते हैं तो टिप्पणी के माध्यम से अवश्य बताइए, उसका भी प्रबंध करा जाएगा। कल से इसको मैं यूज कर रहा हूँ और रेगुलर यूसेस में कोई भी लैग्स जिटर्स मुझे नोटिस नहीं हुए। बहुत अच्छा पॉलिश 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का एक्सपीरियंस मिल रहा है मुझे। सिंगल स्पीकर है, लाउडनेस एंड साउंड क्वालिटी मेरे को डिसेंट लग रही है, सही लग रही है अभी। अच्छा, कैमरा इसमें पीछे चार मिल जाते हैं। अब ये थोड़ा सा पुराना ट्रेंड हो गया है। प्राइमरी 50 मेगापिक्सल का ओमनी विजन का सेंसर मिलता है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड मिलता है। कई ब्रांड्स तो अल्ट्रा वाइड सेंसर दे भी नहीं रही है। बाकी 2 मेगापिक्सल मैक्रो डेप्थ उनके बिना भी काम चल जाता है वैसे। और सेल्फी कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। अच्छा, कैमरा यूआई की बात करते हैं तो यहाँ पे ये है यूआई, नाइट मोड मिल जाता है, वीडियो मिल जाता है, फोटो, फिल्म, पोर्ट्रेट, ब्यूटी और मोर में कुछ ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। प्रो मोड भी दिया गया है। वीडियो में चलते हैं तो यहाँ पे ये 4K, 2K, full HD का ऑप्शन मिल जाता है। 4K में 30 एफपीएस तक शूट कर सकता है वीडियो और फुल एचडी में 60 एफपीएस का विकल्प मिलता है। और यहाँ पे EIS का भी ऑप्शन दिया गया है। फ्रंट कैमरा से ये अप टू 1080p 30 FPS तक की वीडियो शूट कर सकता है। फोटो मोड में जो अल्ट्रा वाइड में स्विच करने का और मेन कैमरे में स्विच करने का 2x ये ऑप्शन मिल जाता है, बट यूआई थोड़ा सा मुझे नॉर्मल लग रहा है, थोड़ा और पॉलिशिंग की जरूरत है। ये बटन्स काफी पास पास मिल जाते हैं, थोड़ा डिफरेंट डिजाइन दिया जा सकता था यहाँ पे। इमेजेस की बात करते हैं तो प्राइमरी रियर कैमरा की पोर्ट्रेट इमेज मुझे काफी अच्छी लगी, अच्छी lighting condition, even low lighting performance भी डिसेंट बोलूंगा इसकी। हाँ, प्राइमरी कैमरा और अल्ट्रा वाइड के बीच में कलर डिफरेंस काफी ज्यादा नोटिस हुआ। फ्रंट कैमरा स्किन को थोड़ा ब्यूटीफाई और थोड़ा गोरा करता है, बट इसकी भी क्वालिटी मेरे को डिसेंट लगी अलग अलग लाइटिंग में। और वीडियो रिकॉर्डिंग में नोटिस किया कि ये थोड़ा सा ओवर शार्पन वीडियो लेता है और फोटोज क्लिक करते टाइम थोड़ा एक्सीडेंटल टचेस भी नोटिस हो रहे हैं इसमें कर्व्ड एजेस की वजह से। कुछ और क्लोजअप शॉट्स भी आप देख सकते हैं। रियर कैमरा की फोटोज एक्चुअली मुझे पसंद आई हैं, इवन डायनेमिक रेंज भी अच्छे से मैनेज करता दिखा। साथ ही इस फोन में 4600 mAh की बैटरी मिल जाती है, 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। ब्रांड का क्लेम है 16 मिनट में 50% चार्ज हो जाएगी ये। वैसे हम चार्जिंग टेस्ट करने वाले हैं बहुत जल्द, तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और इसका एक फुल डिटेल्ड रिव्यू जिसमें हम काफी सारी टेस्टिंग करेंगे अलग अलग टाइप की, वो वीडियो बहुत जल्द मिलने वाला है। अच्छा, इस प्राइस हिसाब से देखते हैं तो नेटवर्क में भी कोई कमी नहीं लगी है। 13 5G बैंड मिल जाते हैं इसमें, 5G बहुत अच्छे से वर्क भी कर रहा है। और वहीं पे यदि हम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो भाई साहब इस वाले फोन ने थोड़ा सा आश्चर्यचकित मुझे यहाँ पे भी किया। सबसे पहले तो इसका क्विक टॉगल मेन्यू आप देख सकते हैं, स्टॉक एंड्रॉइड वाला जैसा आपको फील होगा। यहाँ पे वाईफाई एंड मोबाइल डेटा के अलग अलग टॉगल्स मिल जाते हैं, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें ये ऐप ड्रॉअर मिल जाता है। सेटिंग्स मेन्यू में चलेंगे ना तो ये स्टॉक एंड्रॉइड वाला नहीं है, इसको lava ने अपना थोड़ा बहुत कस्टमाइज किया है, कलर्स ऐड किए हैं, थोड़ा मेन्यूज को इधर उधर किया है। बट इस वाले फोन को जब मैंने पहली बार बूट किया था तो इसमें कोई भी pre install third party applications नहीं थी, कोई भी फालतू की नोटिफिकेशंस नहीं आ रही थी, एकदम क्लीन एक्सपीरियंस दे रहा था। तो जो एप्लीकेशन मुझे इंस्टॉल करनी है, मेरी नीड की है, मैं उनको अपने मन से इंस्टॉल कर सकता हूँ। बीस हजार रुपए के बजट में कोई भी स्मार्टफोन brand आज के टाइम पे ये चीज नहीं ऑफर कर रही है, क्लीन एक्सपीरियंस। अब इसको मैं स्टॉक एंड्रॉइड फोन नहीं बोल सकता, क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड बोल सकता हूँ इजीली। बट lava ने अपने कुछ कस्टमाइजेशन फीचर्स भी ऐड किए हैं, जैसे कि थ्री फिंगर से स्वाइप करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और डिस्प्ले सेटिंग्स में आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का विकल्प भी मिलता है और ये एज लाइटिंग वाला विकल्प भी दिया गया है। पर्सनलाइजेशन एंड वॉलपेपर में जाके आप फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, चार्जिंग एनिमेशन चेंज कर सकते हैं और ये तो स्टॉक एंड्रॉइड वाली सेटिंग मिल जाती है यहाँ पे, ग्रेड वॉलपेपर ये सब चेंज करने के लिए, कलर आइकन साइज चेंज कर सकते हैं। अच्छा, सेटिंग्स में यहाँ पे स्पेशल फंक्शंस मिल जाते हैं, इसके अंदर अलग अलग फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि क्लोन व्हाट्सएप का फीचर मिलता है, तो डुअल व्हाट्सएप आप इसमें यूज कर सकते हैं। इसी के साथ double tap, wake up, sleep, lift to wake, ये सारे ऑप्शन भी आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। ऐसी और भी कस्टमाइजेशन के ऑप्शन इसमें दिए गए हैं। और साथ ही यदि आपके पास यूट्यूब सब्सक्रिप्शन नहीं है तब भी आप इसमें बैकग्राउंड प्लेबैक ऑन कर सकते हैं। साथ में lava का प्रॉमिस है कि भाई इस वाले फोन को दो एंड्रॉइड अपडेट्स मिलेंगे, तो तेरह है, चौदह और पंद्रह तक जाएगा। अच्छी बात है। इस प्राइस पे मोस्टली ब्रांड्स एक साल का एंड्रॉइड अपडेट ही दे रही हैं और तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट देने का वादा किया है जो कि क्वार्टरली मिलेगा। तो ओवरऑल जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है बीस हजार रुपए के बजट में, अगेन ये भी बहुत अच्छा लगा अभी तक की टेस्टिंग में। और अब बात करेंगे तीसरे रीजन की, क्यों ये वाला फोन बेस्ट हो सकता है इस सेगमेंट में, क्योंकि अगला जो फीचर है ये संभवतः कोई स्मार्टफोन brand अभी तक नहीं ऑफर कर पाया है अपने कंज्यूमर्स को, जो कि एक बहुत बोल्ड क्लेम है lava की तरफ से, बट इसको कैसे फुलफिल करेंगे ये देखने वाली बात होगी, बहुत रोचक होगा ये देखना। अब lava का एक क्लेम है कि वारंटी पीरियड के दौरान यानी एक साल के अंदर इसमें कुछ भी हार्डवेयर इश्यूज आते हैं तो उस कंडीशन में आपके फोन को ये रिपेयर नहीं करेंगे। नहीं, डरना नहीं आपको, एक्चुअली इनका कहना है कि ये फोन रिप्लेस करेंगे। तो सपोज करिए मैं यूज कर रहा हूँ नॉर्मली और स्क्रीन अपने आप खराब हो गई, कुछ ग्रीन लाइन आ गई या कुछ भी इशू हुआ, तो इस केस में lava के अग्निमित्र, जी हाँ अग्निमित्र बोलते हैं उनको जो उनके एग्जीक्यूटिव या फील्ड ऑफिसर्स होंगे, जो भी कंप्लेंट करने के बाद वो आपके घर से आपका फोन पिकअप करेंगे, आपको नया फोन देंगे। अब brand का ये वाला अप्रोच मुझे पूरी तरह से भाई कंज्यूमर फ्रेंडली लग रहा है अभी ऑन पेपर, और ये काम कैसे करेगा brand, कैसे इस पे डील करेगा, ये देखना पड़ेगा। तो अब यदि मैं कंक्लूजन की बात करता हूं तो निसंदेह lava Agni 2 smartphone अपने आप में ऐसे features लेके आता है जिसने कि टेक इंडस्ट्री को काफी ज्यादा उत्साहित किया है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और ऑनेस्टली हम लोग भी यही चाहते हैं कि ऐसे प्रोडक्ट्स लॉन्च हो जिनमें कि ब्रांड्स का भी फायदा हो, साथ में कंज्यूमर्स का भी फायदा हो। और अभी तक देख के लग रहा है कि ये वाला फोन कंज्यूमर्स को भी काफी आकर्षक लगने वाला है। वैसे ये एक्चुअली लॉन्च हुआ है इक्कीस हजार नौ सौ निन्यानवे का, बट बैंक ऑफर्स के साथ ये उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपए का मिल सकता है। ये आपको दिमाग में जरूर रखना है कि एट जी बी रैम और two fifty six G B storage के साथ आता है। तो कैसा लगा आपको ये lava Agni 2 smartphone और इसके फीचर्स, और क्या अभी भी आपके मन मस्तिष्क हृदय में कुछ प्रश्न रह गए हों इस वाले स्मार्टफोन से रिलेटेड, तो आप टिप्पणी के माध्यम से पूछ सकते हैं। बाकी यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलेगा, और हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। नमस्कार।